हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Mahendras के इस यूट्यूब चैनल पे। आज की क्लास में हम लोग रिमाइंडर का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। गाइस, रिमाइंडर की ये दूसरी क्लास है। पहली क्लास मैं आपको दे चुका हूं, पहली क्लास का कंसेप्ट आप पूरी अच्छी तरह से समझ चुके होंगे, ऐसा मैं समझ रहा हूं, ठीक है। तो good good evening to everyone. आज हम लोग रिमाइंडर की सेकंड क्लास करेंगे। आज कुछ थोड़े से और अच्छे लेवल के क्वेश्चंस देखेंगे। देखिए, मेरा आपसे वादा था, मैंने आपसे क्या बोला था, मैंने आपसे कहा था कि मैं हर एक टाइप का क्वेश्चन आपको कराऊंगा, ठीक है। तो आप लोग चिंता मत करिए, बस आप लोग को डेली क्लास में आना है और हर एक टाइप का क्वेश्चन आप लोग को सीखना है, ठीक है। तो आप लोग जितनी बार भी हमारे साथ जुड़ेंगे और जिस जिस टाइप के क्वेश्चन सीखने की कोशिश करेंगे, हम आपके लिए तैयार हैं। एक एक कंसेप्ट देखिए, आपको बस डेली फॉलो करना है और उस चीज को सीखना है, ठीक है। सीखने में कैसी शर्म, सीखने में कैसी शर्म, आपको बस वो चीज सीख लेनी है। देखिए, ये सारी चीजें हम लोग को जानना जरूरी है कि हम एग्जाम में एक एक चीज पढ़ के जाएं, ठीक है। और एक और चीज इंपॉर्टेंट है कि अभी आपके देखिए बहुत सारे एग्जाम्स लगे रहते हैं, कभी रेलवे का, कभी आ, ये आपका स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं, SSC का एग्जाम आएगा, तो सारे एग्जाम के लिए पहले से तैयार होना पड़ता है, कम से कम नहीं तो फाइव टू सिक्स मंथ्स पहले, ठीक है। तो गाइज हम लोग इसी टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। और रिमाइंडर कंसेप्ट आपकी पिछली वाली पिछली वाली वीडियो अगर आपने देखी होगी तो ये वाली वीडियो आपको और ज्यादा समझ में आएगी, और जिन्होंने पिछली वाली वीडियो नहीं देखी है वो लोग एक बार फिर से देख लें, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। ये आपका पहले मैं बता दूं, ऑफर चल रहा है सेवन सितंबर टेन ए एम तक to nine September six P M तक। आप लोग जाकर इन कोर्सेज पे आपको डिस्काउंट मिल रहा है। आप एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का और आपको four four ninety one four nine nine rupees में ये चीज मिल रही है। तो ये ऑफर प्राइस है S S C video Guru all in one, और इसके साथ साथ आपका स्पीड टेस्ट फ्री है, और railway video Guru all in one इसके साथ साथ आपका स्पीड टेस्ट फ्री है। ये स्टार्ट होगा दस बजे से और शाम के छह बजे तक खत्म होगा, लेकिन सेवन सितंबर को दस बजे सुबह और नाइन सितंबर को शाम छह बजे। तो जितने भी दोस्त लोग हैं, जितने भी लोग हैं, सब लोग इसको परचेज करो। देखो, अगर कोई चीज आपके साठ साल का करियर बना दे, उसके आगे ये कॉस्ट कुछ भी नहीं है। पचास हजार रुपए की सैलरी उठाओगे डेली, सॉरी मंथली, तो वन फोर नाइन नाइन का कोई मोल नहीं रह जाता है। वन फोर नाइन नाइन एक इन्वेस्टमेंट है आपकी लाइफ में, ठीक है। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं रिमाइंडर के बारे में। रिमाइंडर का जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझाया था, रिमाइंडर के कॉन्सेप्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। मैं फिर से वही चीज कह रहा हूं, रिमाइंडर में मैंने आपको बताया था पॉजिटिव रिमाइंडर और निगेटिव रिमाइंडर, पॉजिटिव रिमाइंडर और निगेटिव रिमाइंडर। पॉजिटिव रिमाइंडर क्या होता है? सपोज जैसे मान लो लिखा है नाइन की power eight divided by eight, अगर ये चीज लिखी है तो नाइन का एट से रिमाइंडर कितना आता है? Plus one. Nine का एट से रिमाइंडर आता है प्लस वन। तो सॉल्व करने पे गाइस क्या आएगा? सॉल्व करने पे आएगा तुम्हारा वन। सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा? वन, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग नाइन की पावर एट को डिवाइड कर दें टेन से, तो रिमाइंडर कितना आता है गाइस? तब रिमाइंडर आएगा माइनस वन। तब रिमाइंडर कितना आएगा? Minus one.
तो ये सॉल्व कर, लेकिन ये माइनस वन की पावर इवन है कि ऑड है? माइनस वन की पावर इवन है, इवन माने सम संख्या, सम संख्या है, तो सॉल्व करने पे ये कितना हो जाएगा? Plus one. पहले कंसेप्ट बना लो फिर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, पहले कॉन्सेप्ट बना लेते हैं फिर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, चिंता मत करिए, ठीक है। तो ये कितना आ गया? Plus one. समझ में आ रही बात? तो अब आगे बढ़ते हैं। तो कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बस प्लस वन। देखो कंसेप्ट किस चीज का बताया मैंने, प्लस वन और माइनस वन। तो कल की क्लास में मैंने बहुत बेसिक सा कंसेप्ट डिस्कस किया था कि प्लस वन का कंसेप्ट क्या होता है और माइनस वन का कंसेप्ट क्या होता है, ठीक है। चलिए तो अब जैसे मान लीजिए एक और चीज कर लेते हैं। मान लीजिए अगर आपके सामने लिखा है thirty five divided by nine और थर्टी फाइव की पावर है suppose one one seven, thirty five की पावर वन वन सेवन, तो नौ चौको छत्तीस होता है। नौ, देखो यहां पर देखो थर्टी फाइव को डिवाइड करो चार से, नौ चौको छत्तीस, तो रिमाइंडर कितना आएगा? Minus one. फटाफट तुमको प्लस वन और माइनस वन का रिमाइंडर निकालना आना चाहिए। तो यहां पर कितने का रिमाइंडर आया? Minus one. तो ये हो गया माइनस वन की power one one seven divided by nine. तो ये पावर इवन है कि ऑड है गाइस? ये पावर है तुम्हारी ऑड, माइनस वन की पावर ऑड। तो माइनस वन की पावर ऑड को सॉल्व करने पे क्या आता है? माइनस वन आता है। क्या आता है? Minus one, ठीक है। तो नाइन माइनस वन कितना हो जाएगा? एट। नाइन माइनस वन हो जाएगा गाइज एट। कंसेप्ट क्लियर हो गया। तो ये आपके रिमाइंडर का फंडा है। तो प्लस वन, कभी प्लस वन का रिमाइंडर निकालेंगे और कभी किसका रिमाइंडर निकालेंगे? माइनस वन का, ठीक है। कभी हम लोग प्लस वन का रिमाइंडर निकालेंगे और कभी हम लोग माइनस वन का निकालेंगे। देखो देख, एक चीज समझ लो, ये आपके S S C, railway, state level, हर एक तरह से, हर एक एंगल से आपको पूरी तरह से तैयारी कराने की कोशिश की जा रही है, ताकि एग्जाम जब आप देने जाओ तो आप लोग को स्टेट लेवल, और ये सब आपको फ्री में मिल रहा है, तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। आपके जितने भी दोस्त हैं भाई, भाई बहन जितने भी लोग हैं, जितने व्हाट्सएप ग्रुप में हो, तुम इस वीडियो को शेयर करो। जितना ज्यादा शेयर करोगे उतने ज्यादा लोगों तक पहुंचेगा, क्योंकि ये पढ़ाई पूरी फ्री में हो रही है, आपको फ्री में ये सारे कॉन्सेप्ट मिल रहे हैं। तो जब ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपको मिल रहे हैं तो इस कॉन्सेप्ट को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाओ, ठीक है। ताकि देखो ये जो हमारा क्या मोटो है, हमारा मोटो है कि ज्यादा से ज्यादा लोग तक पहुंचेगा तो ये कॉन्सेप्ट उनको मिलेंगे, और जो भी लोग हैं, जो लोग भाई कोचिंग नहीं जा पाते हैं नहीं या कुछ रीजंस की वजह से, तो वो लोग इन सब चीजों को पढ़ के अपने नॉलेज को गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज मैंने आपको बताई प्लस वन और माइनस वन का रिमाइंडर। किसका रिमाइंडर? प्लस वन और माइनस वन का रिमाइंडर। Concept clear guys? तो मान लीजिए अगर आपके सामने लिखा है नाइन की पावर या कोई भी रिमाइंडर है, या तो आपको बड़ी आसानी से प्लस वन और माइनस वन दिख जाएगा, बड़ी आसानी से प्लस। जैसे मान लो आपके सामने लिखा है एटी फाइव एटी फोर की पावर दो सौ सत्रह divided by seventeen, eighty four की पावर दो सौ सत्रह डिवाइडेड बाय सेवनटीन, तो एटी फोर को जब तुम सेवनटीन से कैंसिल करोगे तो सत्रह पंजे होता है पचासी, तो ये रिमाइंडर कितना आएगा? रिमाइंडर आएगा माइनस वन। रिमाइंडर कितना आएगा? Minus one. तो माइनस वन की पावर ऑड है कि इवन है? माइनस वन की पावर ऑड है, तो अगर माइनस वन की पावर ऑड है गाइस तो माइनस वन आ जाएगा सॉल्व करने पे, कितना आ जाएगा? Minus one. तो सेवनटीन माइनस वन कितना हो जाएगा? Seventeen minus one sixteen. Answer हमेशा प्लस में करना, आंसर हमेशा किसमें करना? प्लस में। देखो शुरुआत में मैं तुमको कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, क्या समझा रहा हूं गाइस? कंसेप्ट। तो कंसेप्ट को पकड़ो।
तो सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव। तो तुम्हें यह बड़ी जल्दी पहचानना पड़ेगा कि प्लस वन का रिमाइंडर है कि माइनस वन का, ये बड़ी जल्दी पहचानना होगा, ठीक है। अब आप लोग कहोगे सर ये तो पिछली क्लास में पढ़ा था, फिर से क्यों पढ़ा रहे हो? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, अभी कुछ नया पढ़ेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। तो या तो प्लस वन का रिमाइंडर होगा या तो माइनस वन का रिमाइंडर होगा। लेकिन देखो दिक्कत कब आती है, दिक्कत तब आती है जब आपको प्लस वन और माइनस वन का रिमाइंडर ना दिखाई दे। फॉर एग्जाम्पल मैंने कह दिया टू की पावर एक सौ सत्रह, इसको डिवाइड करो तिरसठ से, तो अब आप बड़ी जल्दी सोच नहीं पाओगे। अब आप सोच पा रहे हो, अब आप सोच पा रहे हो कि प्लस वन आ रहा है कि माइनस वन आ रहा है? बताओ, प्लस वन आ रहा है कि माइनस वन आ रहा है? सोच के बताओ, क्या ये प्लस वन है कि माइनस वन है? सोच के बताओ जल्दी से, क्या ये प्लस वन है कि माइनस वन है? बताओ भाई फटाफट, कंसेप्ट क्लियर रखो, फटाफट बताओ प्लस वन है कि माइनस वन है, फटाफट। नहीं तो आप लोग सोच नहीं पाए ना, ये चीज सोच नहीं पाए, तो इसी चीज को सोचने के लिए देखो इससे पिछले वाले क्वेश्चन में क्या हो रहा था, बड़ी जल्दी जल्दी समझ में आ रहा था कहां प्लस वन है और कहां माइनस वन है, ठीक है। जैसे मैंने लिखा था thirty five divided by nine, तुमने झट से कहा, तुमने झट से कहा सर माइनस वन आएगा, तुमने कहा माइनस वन आएगा, ठीक है, क्योंकि तुम्हें नाइन का टेबल याद है। लेकिन जब बड़े बड़े नंबर आते हैं तब क्या करना है, तो देखो वैसे हम लोग वही बहुत हाई फाई लेवल का क्वेश्चन तो नहीं करेंगे यहाँ पर, हम लोग एग्जाम लेवल का ही करेंगे। तो यहाँ पर पहले कुछ पावर आपको याद करके जानी पड़ेंगी एग्जाम में, तो कुछ पावर मैं लिख दे रहा हूं, वो लोग आप लोग याद कर लो। अगर आप लोग डेली मेरी क्लास के नोट्स ले रहे हो तो आप लोग को सब चीजें समझ में आएंगी, चिंता मत करना, ठीक है। तो पावर ऑफ टू के बारे में बात कर रहे हैं, टू की पावर कुछ याद कर लो, पहले कुछ याद करना पड़ेगा फिर समझ में आएगा। टू की पावर अगर वन है तो कितना आएगा टू, ठीक है। टू का स्क्वायर कितना है फोर, टू का क्यूब कितना है एट, टू की पावर फोर कितनी है सोलह, टू की पावर फाइव कितना होता है बत्तीस, टू की पावर सिक्स कितना होता है चौसठ, ठीक है, टू की पावर सेवन कितना होता है वन ट्वेंटी एट, टू की पावर एट कितना होता है दो सौ छप्पन, टू की पावर नाइन होता है पांच सौ बारह और टू की पावर टेन होता है एक हजार चौबीस। तो ऐसा करो, ये पावर कहां तक याद रखो, टेन तक। ये सारी की सारी पावर तुम्हें कहां तक याद होनी चाहिए, टेन तक। टू की पावर वन से लेकर टू की पावर टेन तक तुम्हें याद होना चाहिए। अगर मैं बोलूं एक हजार चौबीस तो तुम क्या बोलोगे, टू की पावर टेन। तो तुम लोग पहले ऐसा काम करो कि इसको नोट कर सकते हो, ठीक है, कोई चिंता वाली बात नहीं, बड़े आराम आराम से पढ़ो, ठीक है। तो टू की पावर वन, तो ये टू की पावर टेन कितना हो गया एक हजार चौबीस, ठीक है। तो ये कुछ पावर याद रखो। देखो अभी मैंने समझाया था, याद प्लस वन और माइनस वन का रिमाइंडर साफ साफ दिख रहा है, ऐसा हो सकता है कि ना भी दिखे, ऐसा हो सकता है कि ना भी दिखे। अगर नहीं दिखेगा तब क्या करोगे, है कि नहीं? तो उस केस में तुम्हें कुछ पावर याद होनी चाहिए। और अगर याद करने में कोई बुराई नहीं है, याद करने से क्या होता है, अगर हमारी हमें एग्जाम निकालने से मतलब अगर हमारी याद करने से हमारी स्पीड बन जाती है हमें, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कंसेप्ट क्लियर गाइस, स्टार्ट करते हैं। अब पावर ऑफ थ्री के बारे में बात कर लेते हैं। What is power of three? Power of three के बारे में अगर बात करें तो थ्री की पावर वन, थ्री की पावर वन कितना होता है? चलो पहले टू वाले क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, फिर बाद में आएंगे। पहले थ्री की पावर सेवन की पावर भी आपको बताएंगे। पहले टू वाला कंसेप्ट समझ में आ गया, टू की सारी पावर याद कर लो। बत्तीस माने क्या होता है टू की पावर फाइव, चौसठ माने क्या होता है टू की power six, one twenty eight होता है टू की power seven, two fifty six होता है टू की power eight, five hundred twelve होता है टू की पावर नाइन। ये सारी की सारी पावर तुम्हें क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। Concept clear?
अब चलो ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके लिए सबसे पहले, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आज मैं बिना ऑप्शन के लेकर आया हूं क्वेश्चन, बस कंसेप्ट समझाने के लिए, ठीक है। Find the remainder of two की power ninety nine when divided by sixty three. Two की पावर नाइंटी नाइन को जब तिरसठ से विभाजित करेंगे तो क्या रिमाइंडर आएगा? पहला क्वेश्चन मैं करूंगा, अगला वाला क्वेश्चन तुम करोगे। पहला क्वेश्चन मैं करूंगा गाइज, अगला वाला क्वेश्चन तुम करोगे, चिंता की जरूरत नहीं है, ठीक है। पहला क्वेश्चन मैं करके दिखाता हूं। टू की पावर नाइंटी नाइन, ध्यान समझना, डिवाइडेड बाय सिक्सटी थ्री। चलो इधर देखो, टू की पावर, ये देखो टू की पावर सिक्स, टू की पावर सिक्स कितना होता है सिक्सटी फोर, टू की पावर सिक्स होता है सिक्सटी फोर, टू की पावर सिक्स होता है सिक्सटी फोर, ठीक है। मतलब ये सिक्सटी थ्री किसके आसपास है? सिक्सटी फोर के आसपास है। ये सिक्सटी थ्री आसपास है सिक्सटी फोर के। Concept clear? तो इसको हम लोग छह से डिवाइड करेंगे। क्या करेंगे? छह से डिवाइड करेंगे। तो इसको छह से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा? छह सोलह छह छियानवे इंटू टू की पावर थ्री। देखो ये कैसे आया, पावर को छह से डिवाइड कर लो, पावर को छह से डिवाइड करो, छह कम छह, छह छह छत्तीस, नौ में छह गया तीन। तो पावर को छह से डिवाइड करो, तोड़ के कैसे लिखोगे? सोलह छह छियानवे, सिक्सटीन सिक्स नाइनटी सिक्स और टू की पावर थ्री। Concept clear? इसको ऐसे तोड़ के लिख सकते हैं, इसको ऐसे तोड़ के लिखा जा सकता है। Concept clear guys? अब देखो टू की पावर सिक्स कितना हो जाएगा? टू की पावर सिक्स हो जाएगा, टू की पावर सिक्स हो जाएगा सिक्सटी फोर, टू की पावर सिक्स हो जाएगा सिक्सटी फोर और टू की पावर थ्री हो जाएगा एट। Concept clear? To की पावर थ्री का हो जाएगा सिक्सटी। अब सिक्सटी फोर का रिमाइंडर सिक्सटी थ्री से क्या आता है? वन। सिक्सटी फोर का रिमाइंडर सिक्सटी थ्री से आता है वन, तो ये हो गया वन। वन का कोई मतलब नहीं है, तो आंसर आ जाएगा आठ, क्योंकि वन की पावर कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, वन की पावर कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं फिर से बता रहा हूं, देखो टू की पावर नाइंटी नाइन का सिक्सटी थ्री से रिमाइंडर निकालना है, मुझे पावर याद है, मुझे पावर क्या है याद, तो सिक्सटी फोर किसके आसपास है? टू की पावर सिक्स के आसपास है, तो ये हो गया। अब इसको हम सिक्स से डिवाइड करेंगे, क्या करेंगे? सिक्स से डिवाइड करेंगे। तो सिक्स से डिवाइड कर लिया, देखो यहां पर, ये देखो मैंने सिक्स से डिवाइड किया, सिक्स से डिवाइड किया तो इसको तोड़ के कैसे लिखेंगे? सोलह सिक्सटीन सिक्स नाइनटी सिक्स into three. अब टू की पावर सिक्स कितना होता है? Sixty four, sixty four sixty four का सिक्सटी थ्री से रिमाइंडर कितना आएगा? वन आएगा। सिक्सटी फोर का सिक्सटी थ्री से रिमाइंडर आएगा वन, तो आंसर क्या आ जाएगा? एट। तो ऐसे ही आपको सोचना है कि कब प्लस वन का रिमाइंडर आएगा और कब माइनस वन का रिमाइंडर आएगा, तो ये आपको सोचना पड़ेगा। और इसको सोचने के लिए आपको पावर क्या होनी चाहिए? देखो ये आपको पावर याद होनी चाहिए, आपको पावर क्या होनी चाहिए? याद, ठीक है। तो क्वेश्चन करते जाएंगे समझ में आता जाएगा। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है टू की power sixty nine divided by one twenty nine. अगर टू की पावर सिक्सटी नाइन को वन ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करें तो क्या रिमाइंडर निकलेगा? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, देखो बस मैं कॉन्सेप्ट बनाना चाहता हूं, एक ही टाइप के बार बार अलग अलग टाइप के क्वेश्चन करेंगे। तो टू की पावर सिक्सटी नाइन को अगर हम लोग वन ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करें तो क्या हमारा रिमाइंडर आएगा, क्या शेषफल आएगा, ये हमें जानने की जरूरत है, ठीक है। तो कोई बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। टू की power sixty nine इसको मुझे डिवाइड करना है। भाई बहुत लोग फटाफट आंसर निकालो। टू की पावर सिक्सटी नाइन, इसको मुझे डिवाइड करना है वन ट्वेंटी नाइन से। अब तुम्हें पावर याद होनी चाहिए। देखो टू की पावर सेवन होती है वन ट्वेंटी एट, टू की पावर सेवन कितना होता है वन ट्वेंटी एट, टू की पावर सेवन होता है वन ट्वेंटी एट। तो वन ट्वेंटी एट के आसपास है ना, वन ट्वेंटी एट के आसपास है, तो इस पावर को हम सेवन से डिवाइड करेंगे। इस पावर को हम किससे डिवाइड करेंगे, सेवन से। तो सेवन से अगर हम सिक्सटी नाइन को डिवाइड करें, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, तो ये हो गया सिक्स। ठीक है, तो इसको तोड़ के कैसे लिखेंगे, इसको तोड़ के लिखेंगे टू सेवन नाइन जा। कंसेप्ट क्लियर गाइस? तो ये हो गया सेवन नाइन जा sixty three, sixty three plus six sixty nine. Concept clear guys? अब ये टू की पावर सेवन क्या सेवन क्या होता है, टू की पावर सेवन होता है वन ट्वेंटी एट, टू की पावर सेवन कितना होता है वन ट्वेंटी एट। यहां तक कंसेप्ट क्लियर होगा गाइस, कोई डाउट है? अगर यहां तक कोई, मेरे हिसाब से यहां तक कोई डाउट नहीं। अगर तुम्हें पावर याद है, सबसे पहला काम है पावर याद करना। अब ध्यान समझना, वन ट्वेंटी एट का रिमाइंडर वन ट्वेंटी नाइन से आएगा माइनस वन, ठीक है, ये ऐसे वन ट्वेंटी एट का रिमाइंडर वन ट्वेंटी नाइन से क्या आएगा माइनस वन। अब ये माइनस वन की पावर विषम है कि सम है, माइनस वन की पावर इवन है कि ऑड है, तो माइनस वन की पावर क्या है, माइनस वन की पावर है ऑड, तो ये माइनस सिक्सटी फोर हो जाएगा। तो वन ट्वेंटी, देखो हम लोग क्या करना है, वन ट्वेंटी नाइन में से सिक्सटी फोर क्या कर देंगे, माइनस सिक्सटी फाइव आएगा आंसर। आंसर क्या आएगा guys, sixty five. Concept clear हो गया? कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, बस ध्यान से सॉल्व करना, पावर याद रखो, ठीक है, पावर याद रखना, आंसर आ जाएगा। तो मैं फिर से बता रहा हूं, वन ट्वेंटी नाइन माने वन ट्वेंटी एट मतलब टू की पावर सेवन हो गया, पावर को सेवन से डिवाइड कर दिया, पावर को सेवन से डिवाइड कर दिया, उसके बाद फिर देख लेंगे, अगर प्लस वन आ रहा है तो ठीक है, अगर माइनस वन आ रहा है तो फिर माइनस वन की तरह सॉल्व करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, ठीक है, चलो अगला वाला क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है, फटाफट सॉल्व करो भाई। अगला वाला क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है, मैं रुक जाता हूं इस बार, मैं थम जाता हूं, तुम सॉल्व करो। इस बार मैं रुक जाऊंगा, तुम सॉल्व करोगे। कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। टू की power one hundred fourteen when divided by five hundred thirteen, फटाफट आंसर निकालो। तो टू की power one hundred fourteen divided by five hundred thirteen, फटाफट अपनी कॉपी पेन उठा लो और क्वेश्चन देखो। इसको माइंड में मत करना, इसको माइंड में नहीं, पहले कॉपी पेन लो, हम कर लेंगे माइंड में, तुम नहीं कर पाओगे क्योंकि तुम्हारी अभी प्रैक्टिस नहीं है, ठीक है। तुम पहले प्रैक्टिस करो फिर तुम्हें आएगा, ठीक है, चिंता मत करो। टू की पावर वन हंड्रेड फोर्टीन, इसको मुझे डिवाइड करना है फाइव हंड्रेड थर्टीन से। अब मुझे पावर याद होनी चाहिए। तो टू की पावर नाइन क्या होता है, टू की पावर नाइन होता है फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, टू की पावर नाइन होता है five hundred twelve guys, concept clear. तो अब ये फाइव हंड्रेड थर्टीन किसके आसपास है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व के आसपास है, तो इसको नाइन से डिवाइड करेंगे। क्या करेंगे, नाइन से। तो नाइन से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा ये, बारह से।
तो टू की पावर नाइन कितना हो गया गाइस, टू की पावर नाइन हो गया तुम्हारा पांच सौ बारह। वो तो तुम लोग डिवाइड कर लो, देखो ये मैंने फटाफट डिवाइड किया, वैसे तुम चलो तुमको मैं पूरा पूरा करके दिखा देता हूं। नाइन से डिवाइड करो इधर, नौ एक कम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, तो ऐसे डिवाइड हुआ। लेकिन अगर कैलकुलेशन बढ़िया होगी तो मन में फटाफट तुम खुद ही कर लोगे। अगर कैलकुलेशन बढ़िया होगी, कैलकुलेशन का देखो कोई तोड़ नहीं है, जिसकी कैलकुलेशन अच्छी होती है उसके एग्जाम निकलना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि कैलकुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है गाइस, कैलकुलेशन बहुत फास्ट होनी चाहिए तुम्हारी, ठीक है। तो टू की पावर नाइन कितना हो गया, टू की पावर नाइन हो गया तुम्हारा पांच सौ बारह, और टू की पावर सिक्स कितना हो गया चौसठ। अब पांच सौ बारह का पांच सौ तेरह से रिमाइंडर क्या आएगा, पांच सौ बारह का पांच सौ तेरह से रिमाइंडर आएगा प्लस वन की माइनस वन, पांच सौ बारह का पांच सौ तेरह से रिमाइंडर आएगा माइनस वन, पांच सौ बारह का पांच सौ तेरह से रिमाइंडर क्या आएगा माइनस वन। तो माइनस वन की पावर इवन है कि ऑड है, माइनस वन की पावर एक सम संख्या है, तो आंसर आएगा sixty four. Concept clear guys, answer क्या आ जाएगा सिक्सटी फोर। बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा है, कंसेप्ट देने की कोशिश कर रहे हैं, जब कंसेप्ट आ जाएगा तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाना शुरू हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो अब जितने भी क्वेश्चन हो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन अब तुम लोग सॉल्व कर लोगे भाई। अब मैं थक गया हूं समझ लो क्वेश्चन सॉल्व करते करते, अब तुम लोग सॉल्व करो, फटाफट सॉल्व करो, कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। ये एक हज़ार तेईस है, एक हज़ार तेईस किसके आसपास आएगा, दस के आसपास। किसके आसपास आएगा, दस। टू की पावर टेन होता है वन जीरो टू फोर। देखो जैसे मुझे याद है वैसे तुम्हें भी याद होना चाहिए। टू की पावर टेन कितना होता है वन जीरो टू फोर। मैं चलो तुम्हें बता देता हूं, टू की पावर टेन होता है वन जीरो टू फोर, ठीक है। तो पावर याद रखो, जब पावर याद रखोगे तो क्वेश्चन फटाफट सॉल्व होंगे। पावर याद रखो, पावर याद रखने से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। देखो हम यहां पर देखो हम लोग के शो का स्ट्रेटेजी क्या है, हमारे शो की स्ट्रेटेजी है कि एसएससी में आया एक एक क्वेश्चन तुमको पता हो, एसएससी में आया हुआ एक एक क्वेश्चन तुम्हें पता हो। इसलिए इस शो का मकसद यहां पे क्वेश्चन नहीं सॉल्व कराने हैं ज्यादा से ज्यादा, मतलब सॉरी क्वेश्चन सॉल्व कराने हैं, लेकिन हमारी स्पीड मिक्स वाले क्वेश्चन नहीं होंगे, एक ही टाइप के क्वेश्चन होंगे लेकिन ज्यादा होंगे। और स्ट्रेटेजी ये होगी जब तक एग्जाम हो गए तब तक सारा एक एक चीज हमें आती हो, ऐसा कुछ ना हो कि हमें एग्जामिनेशन में पूछा जाए और हमें ना आता हो। तो एग्जामिनेशन से रिलेटेड एक एक चीज आपको पता होगी यहां पर, ठीक है। तो टू की पावर सेवेंटी थ्री है, इसको हमें डिवाइड करना है वन जीरो टू थ्री से। किससे डिवाइड करना है, वन जीरो टू थ्री से। तो ये वन जीरो टू थ्री है, वन जीरो टू थ्री मतलब टू की पावर टेन हो गया, टू की पावर टेन सॉरी वन फोर। तो हम लोग इसको किससे डिवाइड करेंगे, हम लोग डिवाइड करेंगे टेन से गाइस। कंसेप्ट क्लियर, हम लोग किससे डिवाइड करेंगे, टेन से डिवाइड करेंगे। अब अगर हम लोग इसको टेन से डिवाइड करें तो टेन से डिवाइड करेंगे, यहां साइड में कर लेंगे तो कितना आया, थ्री आया। तो this value will be seventy two into two की पावर थ्री, अब टू की पावर टेन, टू की पावर टेन होता है one zero two four, two की पावर टेन होता है वन जीरो टू फोर, तो टू की पावर थ्री होता है एट, टू की पावर थ्री कितना होता है एट, तो ये वन जीरो टू थ्री हो गया। अब ये प्लस वन आएगा कि माइनस वन आएगा गाइस? ये आएगा प्लस वन, कंसेप्ट क्लियर, ये आएगा प्लस वन, ठीक है। तो वन की पावर हो गया seventy two into eight by one zero two three, तो ये वन हटा दो, वन से कोई मतलब नहीं, आंसर क्या आएगा एट, आंसर क्या आएगा गाइस एट। Concept clear. बार बार इन वीडियोस को देखो, रिवाइंड कर करके देखो, बार बार देखो, तब जाके समझ में आएगा। मैं तो कह रहा हूं भाई जितने लोग ऑनलाइन हो सब लोग पहली चीज तो वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, जितना ज्यादा शेयर कर सको, हर एक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो, पहली चीज तो ये है। दूसरा एक और काम कर सकते हो कि भाई कंसेप्ट अगर जानना है तो ठीक है, एग्जाम निकालना है तो, अगर एग्जाम निकालना है तो वीडियो शेयर जरूर करोगे। देखो जिसको एग्जाम निकालना होगा, जिसको जानना होगा वो वीडियो शेयर करेगा तो और नई वीडियो आएंगी और फायदा तुम्हारा ही है, फायदा तुम्हारा ही है। जब नई वीडियो आएगी, जब शेयर होगा, लाइक होगा, तभी तो नई नई वीडियो मिलेंगी। अब अगर मान लो फोर की पावर वन हंड्रेड ट्वेल्व है, इसको अगर हम वन ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करें, इस क्वेश्चन को कैसे, ये भी बहुत सिंपल, देखो अलग अलग टाइप के नहीं, आज एक एक कंसेप्ट में आपको महारत हासिल दे रहा है। फोर की पावर हो गया वन हंड्रेड ट्वेल्व, फोर की पावर वन हंड्रेड ट्वेल्व, ठीक है, इसको हम डिवाइड करेंगे वन ट्वेंटी सेवन से, तो फोर की पावर वन हंड्रेड ट्वेल्व था। अब देखो ये फोर है तो पहले इसको टू में कन्वर्ट कर लो, इसको टू में कन्वर्ट कर लो। फोर क्या होता है, फोर होता है टू का स्क्वायर, फोर होता है टू का स्क्वायर, तो फोर होता है टू का स्क्वायर। अब ये दोनों पावर पावर की पावर गुणा हो जाती है, पावर की पावर गुणा हो जाती है, तो ये टू की power two twenty four by one twenty seven, two की पावर टू ट्वेंटी फोर। तो मैं इस क्वेश्चन को नहीं सॉल्व कर रहा, अब मैंने तरीका तो समझा दिया, मैंने तरीका समझा दिया, बाकी तुम खुद ही सॉल्व कर लेना, बाकी इसके बाद तुम खुद ही सॉल्व कर लोगे, तुमको समझ में आ जाएगा। बात समझ में आ रही गाइस? ठीक है, तुमको खुद ही समझ में आ जाएगा कैसे करना है, क्योंकि ये टू की पावर सेवन है ना। अब देखो इसके बाद टू की पावर सेवन कितना होगा, वन ट्वेंटी एट, तो फिर इसके बाद तो सॉल्व कर ही लोगे, या पूरा करके दिखाई देता हूं, चलो कोई भाई कोई शक और गुंजाइश ना रह जाए। टू की पावर सेवन होता है वन ट्वेंटी एट, ठीक है, टू की पावर सेवन कितना होता है वन ट्वेंटी एट। अब देखो इसको मुझे सेवन से डिवाइड करना होगा, तो सेवन से डिवाइड करो, सात तिया इक्कीस, सात दूनी चौदह, पूरा पूरा कट गया, देखो पूरा पूरा कट गया, पूरा पूरा। टू की पावर सेवन कितना होता है वन ट्वेंटी एट पावर। अब एक चीज देखो, तुम लोग को एक पते की बात बताऊं, अगर तुम्हें पावर याद ना हो तो कर लोगे, तुम्हें पावर अगर याद नहीं होगी तो ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। I think अगर मैं तुम लोग को एक बात बताऊं, अगर तुम्हें पावर याद ना हो तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन तुम नहीं कर पाओगे। तो तुम्हें पावर याद होना जरूरी है कि तुम अगर मान लो तुम पावर भूल गए, सपोज तुम पावर भूल गए, तब इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, पावर याद होना जरूरी है ना। तो वन ट्वेंटी एट है, वन ट्वेंटी एट का आंसर कितना आएगा वन, तो answer will be one. Concept clear guys? आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन आप लोग खुद कर लेना, मैं आगे बढ़ रहा हूं, ये क्वेश्चन तुम खुद कर लोगे। ये थर्टी टू है, पहले टू की पावर में कन्वर्ट करना फिर सॉल्व करना। वैसे इसमें बिल्कुल दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, देखो इसमें टू की पावर में कन्वर्ट मत करना, इसमें टू की पावर में कन्वर्ट मत करना। देखो एग्जाम में कॉमन सेंस लगाने की भी जरूरत है, यहां तो साफ साफ दिख रहा है ना, यहां तो साफ साफ दिख रहा है मुझे, ये कितना हो गया माइनस वन, तो आंसर आएगा प्लस वन। इसमें मैं क्यों टू की पावर में कन्वर्ट करूं, देखो कॉमन सेंस, कॉमन सेंस, ठीक है। एग्जाम देखो बेटा कॉमन सेंस से निकलते हैं, कॉमन सेंस जितना लगाओगे उतना बेटर रहेगा, ठीक है। अब देखो कुछ थ्री की पावर है तो पहले कुछ थ्री की पावर भी याद कर लो इस क्वेश्चन को करने से पहले। अब थ्री की पावर फिफ्टी सिक्स है divided by seven twenty eight, ठीक है। इसका मुझे रिमाइंडर निकालना है, क्या निकालना है, रिमाइंडर। लेकिन एक चीज समझने की कोशिश करना, कंसेप्ट समझने की कोशिश करो, what is the concept here, concept क्या है उसको समझने की कोशिश करो। कॉन्सेप्ट ये है गाइस कि अगर मान लो थ्री की पावर फिफ्टी सिक्स है और इसको मुझे सेवन ट्वेंटी एट से डिवाइड करना है, तो थ्री की पावर वन कितना हो गया थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना हो गया नाइन, थ्री की पावर थ्री कितना हो गया ट्वेंटी सेवन। आपको ये वो वाली पावर ढूंढनी है जहां पर रिमाइंडर या तो प्लस वन आए या तो माइनस वन। कंसेप्ट समझ लो, आपको वो वाली पावर ढूंढनी है जहां पर रिमाइंडर। इससे पिछले वाले क्वेश्चन में क्या हो रहा था, इससे पिछले वाले क्वेश्चन में ये हो रहा था कि आपको तो मैंने पावर याद कराई थी, आपको मैंने पावर याद कराई थी, इसलिए आपको फटाफट दिख रहा था कहां प्लस वन है और कहां माइनस वन है। तो यहां देखो थ्री की पावर फोर कितना हो गया एटी वन, थ्री की पावर फाइव कितना हो गया टू फोर्टी थ्री, और थ्री की पावर सिक्स होता है सेवन ट्वेंटी नाइन। तो थ्री की पावर सिक्स तक याद रखना। देखो SSC में काम चल जाएगा, कैट वैट के एग्जाम में थोड़ा डिफिकल्ट होता है, SSC में काम चल जाएगा। थ्री की पावर सिक्स कितना हो गया सेवन ट्वेंटी नाइन, तो इसको छह से डिवाइड करेंगे, इसको छह से डिवाइड करो कितना हो जाएगा, पावर को छह से डिवाइड करो चौदह कितना हो जाएगा ये बारह, छह से डिवाइड छह कम छह ग्यारह, नहीं ग्यारह नहीं दस, नौ, छह नंबर चौवन, और इधर हो जाएगा थ्री का स्क्वायर। अब ये थ्री की पावर सिक्स कितना होता है, थ्री की पावर सिक्स होता है सेवन ट्वेंटी नाइन, और थ्री का स्क्वायर कितना हो गया नाइन। तो सेवन ट्वेंटी नाइन का रिमाइंडर सेवन ट्वेंटी एट से कितना आता है, सेवन ट्वेंटी नाइन का प्लस वन, तो आंसर आएगा nine, one, one into nine nine. Concept clear guys, कोई डाउट? तो कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बढ़िया सा क्वेश्चन है। बाकी ये दो क्वेश्चन, अब देखो ये वाला क्वेश्चन भी आप प्रैक्टिस में करोगे, ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको प्रैक्टिस में दिया है, ठीक है। ये जितने भी क्वेश्चन बचे, ये जितने भी क्वेश्चन बचे आपको ये प्रैक्टिस में करने हैं। ये बाकी तीन क्वेश्चन, ये बाकी तीन क्वेश्चन इस वाले क्वेश्चन में पहले टू से काट लेना, ये बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। ये बाकी तीन क्वेश्चन मैंने तुम्हें प्रैक्टिस में दिए हैं, इन वाले क्वेश्चन को तुम प्रैक्टिस में करना, ठीक है। और इसी तरह जुड़े रहो। देखो ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो गाइस, ठीक है, thank you. But लेकिन लाइक शेयर और सब्सक्राइब जब करोगे तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आपको इस वीडियो को बार बार देखना है। जितनी ज्यादा बार देखोगे उतना ज्यादा कंसेप्ट क्लियर होगा। देखो छोड़ना मत, ठीक है। जब समझना है तो एक प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, उस प्रोसेस से गुजरने के लिए वो एक मेहनत वाली प्रोसेस है, हार्डवर्क वाली प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं आपसे। नेक्स्ट क्लास में अलजेब्रा स्टार्ट करेंगे गाइस, तो मेरे साथ जुड़ जाइएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़िएगा। Okay, thank you.